विपक्षी दलों के नेता देश का सबसे बड़ा गठबंधन बना चुके हैं। modi राज से मुक्ति दिलाने, लोकतंत्र और संविधान बचाने, जनहित की सरकार बनाने के वादे के साथ महागठबंधन बना चुके हैं। सत्ता पक्ष को क्रूर तानाशाह तो बता रहे हैं, दिन रात जुबानी तीर तो चला रहे हैं, बालों पर बाण तो चला रहे हैं, हमले से नाखून और उंगली तो उड़ा रहे हैं, मगर मेन पॉइंट यानी media या कहें नाभि पर निशाना नहीं लगा पा रहे हैं। media के हालात पर चिंता तो जता रहे हैं, मगर उसके आतंक का इलाज नहीं बता रहे हैं। दिन रात सांप्रदायिकता फैला रहे हैं एंकर और रिपोर्टर, उन्हें बस बेचारा पीड़ित बता रहे हैं, मगर media वाले जमकर अपना फर्ज निभा रहे हैं। tamilnadu में कोई नेता सनातन के खिलाफ बयान दे रहा है और पूरे india महागठबंधन को Hindu-विरोधी बता रहे हैं। द्राविडियन आंदोलन का एक नेता पेरियार की परंपरा के हिसाब से अंधविश्वासों का विरोध कर रहा है तो हिंदी क्षेत्र में इसे हिंदुओं के कत्लेआम की कॉल बता रहे हैं। विपक्षी नेताओं को पकड़ पकड़ कर सवाल कर रहे हैं, जवाब न मिलने पर खुद ही निष्कर्ष सुना रहे हैं। विपक्षी महागठबंधन से हिंदुओं पर खतरा गिना रहे हैं। यह पहला वाकया नहीं है, हमेशा से होता आ रहा है। टीवी और अखबार वाले हर हाल में भाजपा के विपक्षी दलों को Hindu-विरोधी बताते रहे हैं, देश विरोधी बताते रहे हैं, इस बार दोनों एक साथ बता रहे हैं। सबसे दिलचस्प बात यह है कि इसी महागठबंधन में आधे दर्जन मुख्यमंत्रियों के साथ साथ एक दर्जन नेता ऐसे हैं जो media को मन मुताबिक पैसे खिला रहे हैं, modi के बराबर नहीं फिर भी ठीक ठाक बोटी खिला रहे हैं। rajasthan और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकारें दंगाई टीवी चैनलों और अखबारों को करोड़ों रुपए के विज्ञापन क्यों दे रही हैं, नहीं बता रहे हैं। कर्नाटक और हिमाचल में नई बनी सरकारें कितने करोड़ देने की तैयारी कर रही हैं, नहीं बता रहे हैं। delhi और punjab की आम आदमी पार्टी की सरकारें क्यों दंगाइयों का धंधा बढ़ा रही हैं, नहीं बता रहे हैं। india के सूत्राधार बिहार सरकार वाले सांप्रदायिक media को सैकड़ों करोड़ रुपए देकर कौन सा समाजवाद ला रहे हैं। डीएमके के पास वैकल्पिक media का एक मॉडल तो है, मगर कुल अनुपात के मामले में विज्ञापन देने की हद पार कर जा रहे हैं। अपने यहां तो माहौल बना ले रहे हैं, मगर हिंदी बेल्ट में अपने सहयोगियों को मुसीबत में फंसा रहे हैं। मतलब महागठबंधन वाले फिलहाल हवा में तीर चला रहे हैं, नाभि की नब्ज कहां है अच्छे से जानते हैं, मगर जानबूझकर वहां निशाना नहीं लगा रहे हैं। media की गुलामी का जिक्र तो कर रहे हैं, मगर आरएसएस कार्यकर्ताओं से भी ज्यादा सांप्रदायिक क्यों हो चुके हैं media वाले, ये मुद्दा नहीं उठा रहे हैं। ये दंगा करने वाले दंगाइयों से सहानुभूति नहीं रखते हैं, आतंक फैलाने वाले आतंकियों से सहानुभूति नहीं रखते हैं, तो फिर दोनों काम बखूबी करने वाले कथित पत्रकारों से सहानुभूति क्यों दिखा रहे हैं? जो लगा रहे हैं देश भर में आग, उन्हें बेचारा बताकर बिना मतलब का भाईचारा क्यों दिखा रहे हैं? नमस्कार, मैं samar raj, Bolta Hindustan में आपका स्वागत है। न्यूज लॉन्ड्री पर बसंत कुमार की एक रिपोर्ट है जिसमें विज्ञापनों से महान बनते अखबारों की कहानी बताई गई है। modi सरकार के साथ साथ gahlot सरकार की भी भूमिका दिखाई गई है। rajasthan की राजधानी से जयपुर महानगर टाइम्स नाम का एक डिजिटल media चलता है, शायद अखबार भी निकलता है, उसे modi सरकार से अथाह विज्ञापन मिलता है, उसे gahlot सरकार से भी विज्ञापन मिलता है। रिपोर्ट से पता चलता है कि modi सरकार से अभी तक करोड़ों रुपए का विज्ञापन मिल चुका है। इसका मालिक या फिर कहें मालिक का बेटा जो संपादक है, कभी भाजपा नेताओं से मिलता है, कभी gahlot से मिलता है, उधर से भी खेलता है, इधर से भी खेलता है, मगर उससे बड़ा मुद्दा यह है कि क्या सोचता है और क्या बोलता है। जाति और जेंडर के विमर्श में सबसे क्रूर कैरेक्टर परशुराम का बखान तो करता ही है, हिंदू छेड़ता नहीं है, छेड़ता है तो छोड़ता नहीं है, जैसे टाइटल वाला वीडियो शेयर करता है। योगी आदित्यनाथ के डर से माफिया कांप रहे हैं कहकर माहौल बनाता है। बात modi की आती है तो उनके सामने gahlot को डरपोक बताता है, मगर इसका मतलब यह नहीं कि gahlot सरकार से विज्ञापन नहीं पाता है, किसी निजी कार्यक्रम में मिलता है तो सामने नतमस्तक हो जाता है। व्यवसायी होना, शर्मा होना वर्ण व्यवस्था में स्वीकार चीज है, पक्ष विपक्ष दोनों की फील्डिंग कर लेता है, जातिवादी सांप्रदायिक नायकों के गुणगान कर लेता है, मगर आलोचना भी करनी है तो न्याय को मुद्दा नहीं बनाता है। दलितों के खिलाफ अत्याचार के मामले में rajasthan अव्वल क्यों है, इस पर सवाल नहीं उठाता है। इस एकमात्र कहानी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि कैसे दक्षिणपंथी सत्ता पक्ष विषैले व्यापारियों को पालता पोसता है और कैसे विपक्ष उसे दूध पिलाता है, जबकि जानता है सांप को दूध हजम नहीं होता है। गर्मी उमस से परेशान होकर वो बाहर आ जाता है, फिर जिसे पाता है डसकर वापस चला जाता है। न्यूज 24 की खबर है कि विज्ञापन पर modi सरकार 6000 करोड़ से ज्यादा खर्च कर रही है और इस खबर में देखिए किस पार्टी का विज्ञापन आ रहा है। भगवंत मान का प्रचार चल रहा है। कांग्रेस नेता राजीव शुक्ला की पत्नी, भाजपा नेता रविशंकर प्रसाद की बहन अनुराधा प्रसाद ये चैनल चला रही हैं। दोनों तरफ सालों से बैटिंग कर रही हैं, अब तीसरे दावेदार से भी उसी तरह विज्ञापन पा रही हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि उनके चैनल पर कोई ढंग की खबर आती है, एक दो एंकर बिठाकर कायदे की डिबेट करवा देती हैं, बाकी रात दिन ये भी वही एजेंडा चला रही हैं। इस खबर का मतलब यह भी नहीं है कि सिर्फ भगवंत मान की सरकार ही ऐसी है जो पैसे उड़ा रही है, kejriwal की अगुवाई में delhi सरकार इससे कई गुना ज्यादा पैसे उड़ा रही है। शीला दीक्षित की फिजूल खर्ची के खिलाफ आवाज उठाने के बाद अब उनसे चार गुना ज्यादा रकम के विज्ञापन करवा रही है। उन media वालों को भी विज्ञापन दे रही है जो इसे भ्रष्ट बता रहे हैं, उन media वालों को भी विज्ञापन दे रही है जो kejriwal को नौटंकीबाज बता रहे हैं। सत्ताधारियों की सहिष्णुता से ही सांप्रदायिक जातिवादी और एजेंडेबाज media का साम्राज्य फैला हुआ है। क्या इतनी सी बात विपक्षी महागठबंधन के लोगों को नहीं समझ आ रही है? अडानी पर हमला तो बोल रहे हैं, मगर अडानी के चैनलों को कोई भी विपक्षी दल एक भी विज्ञापन नहीं देगा, ये संकल्प नहीं ले पा रहे हैं। अंबानी पर हमला तो बोल रहे हैं, मगर अंबानी के media साम्राज्य को सैकड़ों करोड़ रुपए की फंडिंग खुद ही दे रहे हैं। सुभाष चंद्रा से मिली भगत पर आपत्ति तो जता रहे हैं, मगर विष फैला रहे इनके चैनलों की नब्ज कहां से काटी जाए नहीं समझ पा रहे हैं, या फिर सब कुछ समझकर भी सबको मूर्ख बना रहे हैं। media के फैलाए जहर को खत्म करना ही नहीं है, बस विरोध में बैठे लोगों से सिंपथी जुटा रहे हैं, उन्हीं चैनलों की फंडिंग कर रहे हैं, उन्हीं के मालिकों को अमीर कर रहे हैं और फिर उनकी ही अति के खिलाफ दुखड़ा सुना रहे हैं। जिन एंकरों रिपोर्टरों को बेचारा गुलाम बता रहे हैं, वो किनके अकाउंट से अपनी सैलरी क्रेडिट करवा रहे हैं, अथाह कमाई के लालच में कैसे कैसे एजेंडा चला रहे हैं। आप कहेंगे इसका समाधान है कि अपना media बनाना चाहिए, अपना media चलाना चाहिए, तो कांग्रेस ने इसका भी एक प्रयोग किया है।
उनका IT cell नवजीवन नाम का एक media चला रहा है। नीतीश एनडीए में थे तब पांच साल में 500 करोड़ के खर्च पर खबर बनाई गई है। खबर के अंदर इसे फिजूल खर्ची बताई जा रही है, मगर खबर के नीचे और ऊपर gahlot सरकार का विज्ञापन चलाया जा रहा है। जाहिर है व्यवसायिक रूप से संचालित media में विज्ञापनों के दाम मिलते हैं, भले ही दल से जुड़ी सरकार की ही विज्ञापन क्यों ना हो, मगर असल सवाल है कि चारों तरफ विज्ञापन का भ्रमजाल क्यों फैलाया जा रहा है। अगर आलोचना करने के लिए किसी न्यूज पोर्टल को बनाया गया है तो मामूली से फायदे के लिए एक्सपोज क्यों हो जा रहे हैं और चुनावी एजेंडा चलाने के अलावा कौन सा कायदे का कंटेंट चला रहे हैं, कहां कोई वैकल्पिक media बना रहे हैं। आप सोच रहे होंगे विज्ञापन देने से समस्या है, अपना media बनाकर विज्ञापन चलाने से समस्या है, तो सॉल्यूशन कहां है? हम पूछ रहे हैं विज्ञापन को विज्ञापन ही कहकर क्यों नहीं दिखाया जा सकता, media को एजेंडा मुक्त क्यों नहीं करवाया जा सकता? ऐसे स्वतंत्र media का विजन कहां है? tamilnadu के किसी नेता का बयान द्राविडियन आंदोलन के संदर्भ में दिखाएं और उत्तर प्रदेश के किसी नेता का बयान उत्तर भारत की संस्कृति के संदर्भ में दिखाएं। इतना क्लियर कंटेंट कहां है? दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों, महिलाओं की बात हो, सब तरह के शोषण से समाधान की बात हो, ऐसा समावेशी media संस्थान कहां है? देश को गंभीर रूप से बीमार कर दिया है जब media वालों ने। घाव पर मलहम लगाने की तो बात कर रहे हैं, मगर ऑपरेशन या आखिरी समाधान कहां है? सती और विधवा अपमान जैसी प्रथाओं की वजह से सनातन के खात्मे की बात से सहमत हो या ना हो, मगर बात का बतंगड़ बनाकर देश धर्म पर खतरा बताने वाले media से इंतकाम कहां है, उसका वाजिब अंजाम कहां है?